हेलो एवरीवन, दोस्तों फाइनली कल आप सभी का PAPER-6 का एग्ज़ाम होगा। आप सभी स्टूडेंट्स एक बार फिर से हर एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का रिवीजन कर लीजिए और हैंडराइटिंग पे काम कंटिन्यू रखिएगा। दोस्तों कई बार हम गेस क्वेश्चन आप सभी के बीच डिस्कस कर चुके हैं, एक बार फिर से उन सभी गेस क्वेश्चन को सॉर्ट आउट करके आपके बीच डिस्कस करने जा रहे हैं। आप इनको एक बार फिर से बढ़िया से कवर कर लीजिएगा। दोस्तों PAPER-6 के अंदर पहला और दूसरा सवाल जो आएगा ये आएगा एक्सप्लेनेशन से, और इन दोनों के ऊपर हम लोग सेपरेट वीडियो बनाए हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप उनको देख लीजिएगा। एक्सप्लेनेशन का दोनों क्वेश्चन आपका वहीं से कवर हो जाएगा। अब आ जाइए तीसरे नंबर क्वेश्चन की ओर। तीसरा जो सवाल आएगा दोस्तों PAPER-6 के अंदर, ये आएगा पोएम सेक्शन से, लॉन्ग क्वेश्चन होगा। टोटल एग्जाम में 4 से 5 पोएम दिए हुए होंगे, उनमें से किन्हीं एक के ऊपर आपको क्रिटिकल एप्रिसिएशन लिखना होगा और वो सवाल रहेगा 17 मार्क्स का। मैं आपको कई बार ये सारा क्वेश्चन सजेस्ट कर दिया हूँ, आप इनको बढ़िया से कर लीजिएगा। अगर समय ना बचे तो एटलीस्ट स्टार्टिंग से 2 से 3 कर लीजिएगा, जिसमें से गॉड्स ग्रैंड्योर को हर हाल में कर लेना है, सवाल आपका नहीं छूटेगा। और हाँ, PAPER-6 में पोएम सेक्शन से एक्सप्लेनेशन का भी सवाल आता है, तो एक्सप्लेनेशन के लिए कुछ एक्स्ट्रा पोएम भी आपको करना होगा। कहने का अर्थ एक्सप्लेनेशन के लिए थोड़ा आपको लॉन्ग क्वेश्चन की तुलना में ज़्यादा मेहनत करना होगा, यानी आपको इन सभी पोएम को थोड़ा बहुत करके बढ़िया से देखना होगा। God's grandeur, the strange meeting, sailing to Byzantium, ambulances, hawk roosting, an elementary school classroom, church going, the second coming, Leda and swan and pied beauty. इन सभी पोएम को ब्रीफली नहीं रफली देखना है, थोड़ा थोड़ा देख लीजिएगा ताकि सवाल आए तो आप आसानी से सॉल्व कर लो। लेकिन तीसरे नंबर क्वेश्चन के लिए ब्रीफली कर लेना है, बढ़िया से कर लेना है। स्टार्टिंग का 2 से 3 बढ़िया से हर हाल में कर लेना है, जिसमें से गॉड्स ग्रैंड्योर को इग्नोर बिल्कुल मत कीजिएगा क्योंकि ये आपके पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब आ जाइए चौथे नंबर क्वेश्चन की ओर। PAPER-6 के अंदर चौथा जो सवाल आएगा ये आएगा पोएट सेक्शन से। यहाँ पे 4 से 5 पोएट के नाम मेंशन रहेंगे, किन्हीं एक के ऊपर आपको नोट्स लिखना होगा और वो 17 मार्क्स का होगा। अगर समय बचे तो इन सभी को कर लेना है थोड़ा-थोड़ा करके, अगर समय ना बचे तो आप केवल और केवल इन दो को कर लीजिएगा, पहला जीएम हॉपकिंस, दूसरा डब्ल्यू बी येट्स। और हाँ, थोड़ा बहुत इसको देख लीजिएगा रफली, बाद बाकी ब्रीफली इन दो को ही करना है। अब आ जाइए पाँचवें नंबर क्वेश्चन की ओर। पांचवा जो सवाल आएगा ये आएगा पिग्मेलियन से। पिग्मेलियन के लिए मैं आपको कई बार गेस क्वेश्चन बता चुका हूं, जिसमें से character, title, theme, plot construction भी मेंशन है, लेकिन अब समय नहीं है। अब मैं आपको कहूंगा कि अगर आप बढ़िया से तैयारी किए हैं अच्छी बात है, अगर नहीं किए हो तो केवल और केवल आप अब समरी को बढ़िया से प्रिपेयर कर लीजिए। मान लीजिए आप केवल समरी प्रिपेयर किए हो और सवाल आ गया discuss Pygmalion as a problem play, तो कैसे आंसर लिखोगे? तो आप सबसे पहले स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन लिखोगे, इंट्रोडक्शन में पिग्मेलियन का कंटेंट लिखोगे हर जगह, लास्ट में आप कंक्लूजन लिखोगे पिग्मेलियन का ही, और बीच में क्या करना, इंट्रोडक्शन के बाद जो क्वेश्चन पूछा जाए उसी को लिख करके हेडिंग बना देना है, उसको अंडरलाइन कर देना है और फिर उसके नीचे समरी को लिख देना है। आंसर को चार से पाँच पेज तक ले जाना है। सत्रह मार्क्स का सवाल रहेगा, पंद्रह मार्क्स आपको आसानी से मिल जाएगा। और सेम फंडा छठा नंबर क्वेश्चन के लिए भी करना है। छठा जो सवाल आएगा ये आएगा आपका Where Angels Fear to Tread से। इसके लिए भी केवल और केवल आप समरी को प्रिपेयर कर लीजिए। कोई भी सवाल आए स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन दीजिएगा, लास्ट में कंक्लूजन दीजिएगा और बीच में आप क्या कीजिएगा, जो सवाल पूछा जाए उसी को लिख करके हेडिंग बनाना है, अंडरलाइन करना है और उसके बाद उसमें समरी को मेंशन कर देना है। मान लीजिए सवाल आ गया discuss Where Angels Fear to Tread as a comic novel, तो आप क्या करोगे, स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन लिखोगे, फिर इसी को लिख करके Where Angels Fear to Tread as a comic novel लिख करके अंडरलाइन करोगे, हेडिंग बनाओगे, इसके नीचे समरी लिख दोगे और लास्ट में कंक्लूजन लिख दोगे, हो गया आपका काम। तो इतना ही आपको करना है, इसके अलावा बिल्कुल भी एक्स्ट्रा काम नहीं करना। कल ही पेपर है, जो क्वेश्चन अभी बताया आप इन सभी को एक बार देख लीजिए, रिवीजन कर लीजिए और कोशिश कीजिएगा कल सेंटर पे समय से पहले पहुंचे और हर एक क्वेश्चन का आंसर दे करके जरूर आइएगा। क्वेश्चन मिस करिएगा तो श्योर नंबर कट जाएगा, लिख करके आओगे तो मार्क्स थोड़ा बहुत जरूर मिल जाएगा हर जगह। इसलिए हर क्वेश्चन का सॉल्यूशन लिखिएगा। टाइम मैनेजमेंट का वीडियो बनाया हूँ उसको देख लीजिएगा, टाइम के अकॉर्डिंग ही क्वेश्चन को आप लोग वहाँ पे क्रिएट कीजिएगा। बाद बाकी छोटी छोटी गलती से बचिएगा, क्योंकि English ऑनर्स का पेपर है, हैंड राइटिंग मिसमैच करोगे फिर भी नंबर कटेगा, पंक्चुएशन इग्नोर करोगे तो भी नंबर कटेगा, तो नंबर कटने के स्कोप ढेरों है, इसीलिए छोटी छोटी चीज़ों पे काम करना है। बाद बाकी आप लोगों का तैयारी तो काफ़ी अच्छा है, बढ़िया से जाइए, एग्जाम दे करके आइए। Best of luck everyone, thank you so much.